Good morning children. How are you all? Hope you all are fine. Children, today I am going to teach you forward counting 251 to 300 in maths. बच्चों, आज मैथ्स में मैं आपको फॉरवर्ड काउंटिंग पढ़ाऊंगी 251 टू 300। इससे पहले की वीडियो में मैंने आपको फॉरवर्ड काउंटिंग 1 टू 250 तक पढ़ा चुकी हूँ। आज मैं आपको 251 टू 300 पढ़ाऊंगी। So children, let's start. Forward counting का मतलब तो आप जानते हैं, ऐसा काउंटिंग जिसे हम आगे की ओर बोलते हैं, जैसे वन के बाद टू, टू के बाद थ्री, थ्री के बाद फोर, फोर के बाद फाइव, इसको हम फॉरवर्ड काउंटिंग कहते हैं। लेकिन हम लोग वो फॉरवर्ड काउंटिंग कहाँ से स्टार्ट करना है? 251 से लेके कहाँ तक लिखना है? 300 तक। सो let's start, 251 से शुरू करते हैं। 251, इसको क्या बोलते हैं? 251 को हम लोग क्या बोलते हैं? 251। ओके, 251। अब 251 के बाद आता है 252। 252 कैसे लिखते हैं? 252 को क्या बोलते हैं? 252। 251 के बाद क्या आया? 252। इसको हम लोग क्या बोलते हैं? Forward counting. अब 252 के बाद क्या आता है? 253। कैसे लिखते हैं? 253। इसको क्या बोलते हैं? 253। अब 253 के बाद आता है 254। इसको लिखते कैसे हैं? 254, 254। अब 254 के बाद आता है 255। लिखते कैसे हैं? 255 और बोलते क्या है? 255। अब 255 के बाद आता है 256। लिखते कैसे हैं? 256 और बोलते क्या है? 256। अब 256 के बाद आता है 257। 257 बोलते क्या है? 257। अब 257 के बाद क्या आता है? 258। 258 लिखते हैं और बोलते क्या है? 258। अब 258 के बाद क्या आता है? 259। 259 लिखते हैं और बोलते क्या है? 259। अब 259 के बाद क्या आता है? 260। 260, 260। अब 260 के बाद यहां से हम लोग स्टार्ट करेंगे। 260 से खत्म किए हैं तो यहां स्टार्ट करेंगे 261। लिखते कैसे हैं? 261 और बोलते क्या है? 261। अब 261 के बाद क्या आता है? 262, 262 लिखते हैं और इसको बोलते क्या है? 262। अब 262 के बाद आता है 263। लिखते कैसे हैं इसको?
सिक्स थ्री और बोलते कैसे हैं? Two hundred sixty three. Two hundred sixty three के बाद आता है टू हंड्रेड सिक्सटी फोर। कैसे लिखते हैं? Two six four, two hundred sixty four. Two hundred sixty four के बाद आता है two hundred sixty five. Two six five, two hundred sixty five. Two hundred sixty five के बाद आता है टू हंड्रेड सिक्सटी सिक्स। लिखते कैसे हैं? Two six six, two hundred sixty six. अब टू हंड्रेड सिक्सटी सिक्स के बाद आता है two hundred sixty seven, two six seven, two hundred sixty seven. अब टू हंड्रेड सिक्सटी सेवन के बाद क्या आता है? Two hundred sixty eight, two six eight, two hundred sixty eight. Two hundred sixty eight के बाद आता है two hundred sixty nine, two six nine, two hundred sixty nine. Two hundred sixty nine के बाद क्या आता है? Two hundred seventy, two seven zero, two hundred seventy. अब टू हंड्रेड सेवेंटी से यहाँ खत्म हुआ है तो यहाँ स्टार्ट किससे करेंगे? Two hundred seventy one, two seven one, two hundred seventy one. Two hundred seventy one के बाद क्या आता है? टू हंड्रेड सेवेंटी टू। कैसे लिखेंगे? Two seven two, two hundred seventy two. Two hundred seventy two के बाद आता है two hundred seventy three, two seven three, two hundred seventy three. Two hundred seventy three के बाद आता है two hundred seventy four, two seven four, two hundred seventy four. Two hundred seventy four के बाद आता है two hundred seventy five, two seven five, two hundred seventy five. Two hundred seventy five के बाद आता है two hundred seventy six, two seven six, two hundred seventy six. Two hundred seventy six के बाद आता है two hundred seventy seven, two seven seven, two hundred seventy seven. Two hundred seventy seven के बाद आता है two hundred seventy eight, two seven eight, two hundred seventy eight. Two hundred seventy eight के बाद आता है two hundred seventy nine, two seven nine, two hundred seventy nine. Two hundred seventy nine के बाद क्या आता है? Two hundred eighty, two eight zero, two hundred eighty. अब टू हंड्रेड एट्टी के बाद क्या आता है? यहाँ देखिए एट्टी खत्म हुआ तो यहाँ स्टार्ट करेंगे हम लोग टू हंड्रेड एट्टी वन से। तो यहाँ क्या लिखेंगे? Two eight one, two hundred eighty one. Two hundred eighty one के बाद two eight two, two hundred eighty two.
282 के बाद आता है 283। कैसे लिखेंगे? 283, 283। 283 के बाद आता है 284, 284, 284। 284 के बाद आता है 285, 285, 285। 285 के बाद आता है 286, 286, 286। 286 के बाद आता है 287, 287, 287। 287 के बाद आता है क्या? 288, 288, 288। 288 के बाद आता है 289, 289, 289। 289 के बाद आता है 290, 290। अब देखिए 290 से खत्म किए तो फिर यहाँ पे नेक्स्ट लाइन किससे स्टार्ट करेंगे? 291। हमको लिखना है 300 तक, तो अभी तो 300 आया नहीं है। 290 के बाद हम लोग लिखेंगे 291। कैसे लिखते हैं? 291, 291। 291 के बाद आता है 292, 292, 292। 292 के बाद आता है 293, 293, 293। 293 के बाद आता है 294, 294, 294। 294 के बाद आता है 295, 295, 295। 295 के बाद आता है 296, 296, 296। 296 के बाद आता है 297, 297, 297। 297 के बाद आता है 298, 298, 298। 298 के बाद आता है 299, 299, 299 and, and 299 के बाद क्या आता है? 300, 300 क्या हो गया? 300 क्या होता है ये? 300। हमें कितना तक लिखना था? ये देखिए 251 टू 300 तक लिखना था। तो मैंने यहाँ कहाँ से एंड किया? 300। यहाँ लिखा कहाँ से स्टार्ट किया? 251 और एंड कहाँ से करना था? 300 तक। So okay children, that's all for today children. Thank you.